आज की क्लास में हम PHP के बारे में थोड़ा theory जनकारी लेंगे ताकि आपको PHP के कुछ theoretical knowledge भी हो जाए हाला कि हमने PHP के बारे में कुछ practicals कर रखे हैं जिनमें हम PHP की working छोटे पहमाने पर देख रखी है फिर भी यहां पर PHP के बारे में आप जानेंगे तो PHP एक scripting language है जो की server site की scripting language होती है यानि कि इसके लिए आपको server पर एक application या app या बोला जाए तो एक server software इंस्टॉल करना होता है जिसका नाम होता है zamp और zamp के द्वारा इसकी compilation की जाती है compilation के बाद आपका output जो है वो HTML के form पर display होता है client machine पर अगर आप एक ही computer पर client और server दोनों चला रहे हैं तो आपको local host से इसको access करना होगा और local host के लिए एक IP address को reserve किया गया है वो IP address है 127.0.0.1 जिसको हमने पिछली class में करके देखा है आगे हम देख रहे हैं कि PHP की कुछ विशेस्ता है यहां पर आप देख सकते हैं कुछ features है PHP का कि उसको हम क्यों use कर सकते हैं सबसे important feature जो PHP का वो है कि PHP बहुत ही fast होता है यानि कि आप इसमें कोई website अगर design करते हैं तो इसका compilation बहुत fast होता है पेज आपका जो web page है वो काफी speed से load होता है दूसरा इंपोर्टेंट feature आप यहां पर देख पा रहे होगे कि इसका जो syntax है वो बहुत ही common और simple सा है अपने अगर कोई और language इसके पहले programming language सीख रखी है जैसे c, c++ उसको आप काफी अच्छे से इसमें implement कर सकते हैं यहां पर कुछ उसके features दिये हुए हैं और इसके बारे में आपको जनकारी मिलिया तो इस features को आप PHP के features के रूप में लिख सकते हैं तो यहां पर आप देख पा रहे हैं कि PHP का जो full form होता है pre-hypertext processor है और यह जो है इसके जैसे scripting language और भी उपलब देजैसे JSP, ASP लेकिन यह सबसे fast work करता है तो कि इसका जो syntax और compiler है बिलकुल c language की तरह पूरे syntax इसमें use किया जाते हैं PHP को HTML के साथ embed किया जा सकता है जैसा कि हमने देखा था कि PHP का एक tag होता है PHP tag open करिए PHP tag को close करिए और HTML file में ही PHP tag के बीच में आप सारे codes को उसमें embed कर सकते हैं HTML के साथ ही उसको add किया जा सकता है PHP एक object oriented programming language भी है object oriented programming language जो होती है procedural oriented programming language से काफी अच्छा performance देती है और इसमें बड़े code को काफी असानी से without complexity हम handle कर सकते हैं है निए PHP का जो scripting है या उसके जो server site की coding है वो आप open source देख सकते हैं और उसको manipulate करके आप अपना खुद का वर्जन launch कर सकते हैं PHP बहुत ही simple और easy है इसको काफी असानी से सीखा जा सकता है चलिए आगे देखेंगे तैसलिए आगे देखते हैं यहाँ पर हम वाइय यूज पीएच्पी पीएच्पी का यूज हमें क्यों पर चाहिए पीएच्पी को का यूज का हम कर सकते हैं Dynamic कंटेंट को handle करने के लिए यानिक इनक हम किसी भी content को run time पर change कर सकते हैं इसका सबसे अच्छा example है जैसे आप अपना result देखते हैं आप अपना roll number देते हैं तुरंत आपका result जो है html के form पर php के compiler के द्वारा create किया जाता है और वहाँ से html file send कर भी जाती है clear है जैसे आप print करते हैं से pdf file बनके download हो जाती है इस तरीके से dynamic content को changes करने के लिए हम php का use कर सकते है html हमें allow नहीं करता कि dynamic content को हम change करें dynamic content को change करें का अपने form भरते समय जो page आते हैं उनमें देख सकते हैं को जरूरी नहीं कि वह सारे pages html में बने हो html php में बने हो php जैसी कोई दूसरी technical language में बने हो सकते हैं php में आप sessions भी create कर सकते हैं sessions बहुत important होते हैं security के दिश्टी कूंट से देखा जाये तो sessions जो होते हैं वो आपके username और password को यानि कि authentication को maintain करने के लिए use के जाते हैं यानि कि अगर आप username और password गलत देते हैं तो आप page का url पता होने के बावजूद भी आप उसमें enter नहीं कर सकते हैं पेज का location पेज की सारी details आपके पास है लेकिन बिना session के page को load आप नहीं कर पाएंगे यानि कि बिना facebook का जो से password आप नहीं डाले हैं तो आपका page को ही load नहीं कर पाएगा यह सारी चीजों को maintain करने का भी की सुविदा आपको PHP में मिलेगी इसके अलावा cookies को भी आप access कर सकते हैं यह सब features में भी आ सकते हैं cookies को भी आप access कर सकते हैं cookies एक चोटी file होती है जो कि client side में store की जाती है किसी web page के द्वारा और इसमें काफी सारी information पहले से रखी जाती है ताकि आपका web page जो है वो तेजी से work करे उसके बाद यह आपको encryption की facility भी देता है encryption की facility का मतलब है कि अगर आप अपना कोई secure data send कर रहे है client machine से server machine पे उसके बीच में यह चीजे जो है कोई hack न कर ले इसलिए PHP आपको encryption की सुविज़ा भी देता है encrypt करके data भीजेगा और फिर decrypt करके वहाँ पर original data निकाला जाता है encryption decryption अपने आप में बहुत बड़ा area है इसको cryptography कहते हैं तो cryptography का use करके cryptography का use किया जाता है PHP में और इसके द्वारा encrypt और decrypt किया जाता है ताकि आपका data data बीच में hack now अगला पॉइंट जो है PHP जो है बहुत सारे प्रोटोकॉल्स को support करता है जैसे कुछ प्रोटोकॉल्स के नाम यहां पर दिये हुए हैं मतलब maximum protocols को यह support करता है जिससे आप अपने web page को काफी portable बना सकते हैं अगला point है आप user control भी कर सकते हैं इसमें आपने देखा है कि control panel हमारे पास होता है PHP का उससे हम database के पैनल को control और PHP की server और उसकी सारी configuration को भी control कर सकते हैं next point है आपका PHP का installation काफी easy होता है और उसका setup भी काफी easy होता है तो PHP का installation के लिए आपको jam server को install करना होता है याद रखेगे कि operating system के हिसाब से jam server के अलग-अलग versions आते हैं आपके operating system में जो jam server suit करेगा आपको वो version को install करना पड़ेगा कुछ versions जो हैं हर operating system में support नहीं करते हासकर कि Linux और Mac के लिए अलग-अलग version आते हैं बहुत important point होता है कि आप जिस machine पर आपकी जो server है आप अपनी website जिस पर host करने वाले हैं वो server किस operating system पर चल रहा है ज्यादा तर servers जो है वो Linux operating system पर चलाया जाते हैं उससे फाइदा यह होता है कि काफी अच्छा security control Linux हमें देता है प्लस hacking कि सुविधा सुरी hacking जो है वो जल्दी नहीं होती है उसमें authentication काफी strong रहता है और virus का जो attack है वो भी बहुत कम होता है तो 99% जो servers है वो Linux based operating system पर चलते हैं फिलाल हम यहाँ पर जो PHP install किया है जो XAM server हमने install किया है यह Windows based है और यह Windows 7 पर हम अभी run कर रहे हैं यह पिएच्पी में हम forms को भी handle कर सकते हैं जैसे हमने form tag देखा है HTML में HTML में हम form tag पड़े हैं है पिएच्पी के द्वारा उससे communication किया जा सकता है इस तरिके से PHP के बारे में कुछ और information हमने देखी है और आगे फिर और देखते हैं पिएच्पी के features को अगर point wise देखा जाए तो हम उसको इस तरीके से point wise लिख सकते हैं यहां पर हमने इसके पहले जो भी details पढ़ी उनको हम point wise ऐसे describe कर सकते हैं कि PHP की जो performance है वो अच्छी होती है अगला जो है इसका feature उसको एक वर्ड वर्जन करके नया वर्जन अपने अपर्टिंग सिस्टेम के इसाब से खुद का नया वर्जन अप्लाउंच कर सकते हैं अगला जो है इसका feature उसको एक वर्ड में लिखा जा सकता है कि यह familiarity देता है syntax में इसका जो syntax है वो दूसरी पुरानी languages से काफी ज़्यादा मिलता जुलता देखने के लिए मिलेगा यानि कि आपने अगर पुरानी languages जैसे C, C++ पढ़ी है या Java पढ़ा है तो आपको इसके syntax बिलकुल आसानी से समझ में आएंगे और उससे मिलता जुलता syntax आपको दिखेगा अगला जो point है वो embedded है PHP का code HTML के साथ काफी असानी से embed किया जा सकता है PHP tag के द्वारा और ये scripting हमको देता है platform independent भी कह सकते हैं यानि कि PHP के जो server है वो सभी operating system के लिए उपलब्द है आप इसको PHP को सभी operating system पर work कर सकते हैं जैसे windows, mac, linux, unix सभी के लिए इसके words उपलब्द है इसको एक word में बोला जा सकता है यह platform independent है यानि कि आपका जो server है windows का हो, mac का हो, unix हो, linux हो, उस पर depend नहीं करेगा सभी के server, software जो है different, different है तो आपका code करते समय आपको ध्यान नहीं देना है बट केवल server, software installation के समय आपको ध्यान देना होता है वो service provider का काम है तो developer को यहाँ पर platform के बारे में ध्यान देकर की code करने की जरूरत नहीं होती बहुत ही अच्छा feature है कि आपको server पर कौन सी machine बैठी है, क्या operating system बैठा है उसके ध्यान देने की जरूरत नहीं है इस feature को platform independency कहा जाता है यह सेम उसी तरीके से होता है जिसका example आपको मैं बता दूँ कि अब मैंने कोई website बनाई है वो website हिंदी में बनाई है मैंने तो उस website को अगर मैं किसी server पर host करता हूँ तो website का area काफी छोटा हो जाएगा केवल इंडिया में ही उसको open किया जाएगा और समझा जाएगा जैसे हम कुछ websites open करते हैं उसमें Chinese language में लिखा होता है वो website हमारे किसी काम की नहीं होती है क्योंकि वो language dependent website होती है यहाँ पर देखिए मैंने language dependent word यूज करेगा कि आप उस website के content को समझ पाएंगे कि नहीं समझ पाएंगे अगर मैं उस website को language independent बना दूँ किसी technology का यूज करके जो कि अभी Google करता है कि website को language independent बना देता है आप एक website को unicode में convert करके host करते हैं और इंडिया में जब उसको खुला जाता है तो वो हिंदी में display होता है चाइना में खुला जाता है तो वो Chinese language में display होता है और USA में खुला ज है वो language independence देता है मतलब आपके वो language के बारे में ध्यान देने के ज़रूत नहीं अपनी website को आप Unicode में लिखिए और Unicode को उस website को जिस country में open किया जाएगा उस language में वो display करेगा तो language इंडिपेंडेंसी को बनाने के लिए Google जो है पीछे से सपोर्ट करता है यहां पर PHP का जो सर्वर है वो प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंसी अपको देता है तो मुझे लग रहा है कि प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंसी का मीनिंग आपको समझ में आ गया होगा अगला important feature है आप मैनेज कर सकते हैं इन सभी के द्वारा और आपने देखा भी है कि MySQL का सर्वर जो है जैंप में पहले से होता है प्लेटी जो को भी आप यहां पर देख सकते हैं कि इनको एक वर्ड में लिखा जाता है कि डेटाबेस को सपोर्ट करता है Error reporting अगला जो feature है PHP में अगर आपको PHP की कई सारे जो compiler होते हैं उसमें part search होते हैं और PHP की compilation के दौरान वो आपको Error की reporting भी देते हैं Error की reporting जिसे अपने PHP में कोई गलत code लिखा कोई syntax गलत लिखा तो run करने के दौरान वो आपको Error की report भी देगा जो की JavaScript वगेरा में आपको नहीं मिलती है यहां पर अगला जो feature है यह आपको दिया हुआ है कि loosely type language इसको एक word में लिखा गया है इसका सिज़ा सिज़ा मतलब है कि यहां पर जो data types वगेरा है उनका जो declaration है वो काफी सारी चीज़े इसमें optional होती है यहांने कि data type को आप declare नहीं करेंगी जैसे c language में आप देखे तो वहां पर int i लिखना जरूरी होता है उसके बाद ही आप i को यूज कर सकते हैं नहीं है implicit declaration होता है जैसे जावा स्कृप्ट में होता है तो पूरी तरीके से इसमें दो तीन चीजें मिक्सप रहती है तो इसको लूज कहा जाता है clear तो एक और जो इंपोर्टेंट फिचर है कि यह वेब सपोर्ट देता है हमको सरवर का सपोर्ट देता है यह अपने देखा है कि वेब सबरूर के सपोर्ट को हम कैसे यहां पर देखें security देखें ने देखा encryption decryption के दिवरा security देती हैं सिर्फ output आपको दिखाई देता एक code दिखाई नहीं देता उसके साथ आपको control panel के तो सारे controls भी देता है तो आज की class में हम इतना ही देखते हैं कल की class में थियोरी में ही इंस्टॉलेशन का थियोरी और आगे कुछ सिंटेक्स के थियोरी भी देखेंगे अभी कि क्लास में किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं